हम सब जल्दी रिटायर होना चाहते हैं और अपना गोल्डन पीरियड एंजॉय करना चाहते हैं। हफ्ते में पाँच दिन ही नहीं, सात दिन काम करते हैं और इतना काम कर लेते हैं कि हमें लगता है कि जल्दी से जल्दी रिटायर हो जाएं। तो रिटायर होने के लिए हम बहुत पैसे भी इकट्ठे करने शुरू कर देते हैं, पर हमें ये नहीं पता कि हमें रिटायर होने के लिए कितना पैसा ज़रूरी है। मेरे पास आज पाँच करोड़ रुपए हैं, क्या मैं इससे एक अच्छी retirement लाइफ जी सकती हूँ या नहीं? प्रोवाइडेड मैं यहाँ पे अपनी एज 45 लेके आज ही रिटायर होना चाह रही हूँ। क्या मेरे लिए ये पाँच करोड़ sufficient हैं? आइए देखें। सपोज़ हम यहाँ पे हमारा कॉर्पस इकट्ठा हो गया 5 करोड़। अब हमें ईयरली कितने पैसे यहाँ से चाहिए, जो हम retirement लाइफ में खर्चा करेंगे वो कितना खर्चा यहाँ पे हम करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पर yearly expense seven lakh fifty thousand rupees assume करके चल रही हूँ। Then after जो हमारे पास रिमेनिंग कॉर्पस रहेगा वो कितना होगा? 5 crore minus yearly expense. अब ये पैसा अगर मैं कहीं इन्वेस्टेड रखती हूँ तो मुझे उस पर कोई ना कोई रेट ऑफ रिटर्न भी रहेगी। सपोज़ मैं इसे सेविंग अकाउंट में रखती हूँ और 4% की रिटर्न मुझे यहाँ पे मिलती है। जो ये मेरे पास कॉर्पस आफ्टर एक्सपेंस बच गया है, इस पर मुझे इंटरेस्ट मिलेगा या मेरी इनकम जनरेट होगी। इतनी मुझे रिटर्न मिल जाएंगी और प्लस ये मेरा कॉर्पस है ही। तो 5 करोड़ रुपीस फिर से मेरे बन गए हैं। अब नेक्स्ट ईयर मेरे पास बिगनिंग में इतने पैसे होंगे और अब मैं ये एज्यूम करके चल रही हूँ कि कुछ इसमें inflation भी आएगा। अगर एक साल मैंने साढ़े सात लाख रुपए निकाले हैं तो अगले साल मुझे ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होगी। 6% inflation मैं एज्यूम करके चल रही हूँ। तो नेक्स्ट ईयर का खर्चा कितना बन जाता है हमारा? अब हमारे एक्सपेंसेस के बाद का कॉर्पस कितना रहेगा, सेम फॉर्मूला हो जाएगा ऊपर वाला ही, और इनकम भी हमारी ऐड होके वही हो जाएगी। यहाँ पर हमने एज एज्यूम की है 45, then 46।
करते हैं।
आइए देखें 60 साल तक क्या होगा। ठीक है, अब यही हमें कॉपी पेस्ट करना है।
जब हमारी 60 इयर्स की एज हो जाएगी तो भी हमारे पास सिक्स करोड़ रुपीस से ज़्यादा का अमाउंट बचा हुआ रहेगा। अब अगर ये देखें हम 60 इयर्स तो हमारी लाइफ एक्सपेक्टेंसी नहीं है, हम ये एज्यूम करके चलते हैं कि एज हमारी ज़्यादा रहेगी। Till the age of 80 देखिए क्या होगा। अभी भी हमारे पास पाँच करोड़ बच जाएंगे। अब देखिए यहाँ हमने एज्यूम किया फोर परसेंट रेट ऑफ रिटर्न, जो कि बैंक का एक सेविंग इंटरेस्ट है। अगर हम अपनी इन्वेस्टमेंट से थोड़ी बेटर रिटर्न जनरेट कर पाते हैं, सपोज़ हमारे पास कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र है या कोई हमारी इन्वेस्टमेंट्स को मैनेज कर सकता है जो यहाँ पे हमें सेवन परसेंट की रिटर्न दिला दे, तो क्या होगा? तो देखिए हमारे पास थर्टी करोड़ रुपीस से भी ज़्यादा पैसे बच जाते हैं। तो everything depend upon rate of return. Rate of return हम अगर फोर परसेंट लेके चलते हैं तो भी हम अस्सी साल तक आराम से inflation adjusted income every year ले सकते हैं। अब ये एक्सेल अगर आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एक्सेल ले सकते हैं। इस एक्सेल में आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं। कॉर्पस आप 5 करोड़ की जगह पे 3 करोड़ लेकर चलें तो देखिए क्या होगा। 3 करोड़ के कॉर्पस से till the age of 74 आप अर्निंग ले सकते हैं, बट उसके बाद ये पैसे ख़त्म हो जाएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने ईयरली एक्सपेंसेस भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर 7.5 लाख की जगह हमने 5 लाख कर दिए तो 3 करोड़ भी हमारे लिए बहुत sufficient है। तो इस तरह से आप ये एक्सेल ले सकते हैं मुझसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और अपनी कैलकुलेशन खुद भी कर सकते हैं। Thank you.